सोडियम को केरोसिन में डुबोकर क्यों रखते हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, हर वर्ष पूछा भी जाता है। तो देखिए, सोडियम को केरोसिन यानी कि मिट्टी का तेल, अलग-अलग लैंग्वेज में अलग-अलग हिसाब से बोलते हैं, इसे मिट्टी का तेल भी बोलते हैं। इसमें डुबोकर क्यों रखा जाता है सोडियम को, ठीक है। तो देखिए, सोडियम एक अत्यधिक क्रियाशील धातु है, बहुत ही ज़्यादा खतरनाक क्रिया करने वाली, यानी कि बहुत ही जल्दी क्रिया कर लेती है। किससे ये? जिसके कारण यहाँ ऑक्सीजन के साथ अतिशीघ्र क्रिया कर लेगी। यदि हम इसे देखिए, ये सोडियम क्या हो गया, एक बहुत ही अत्यधिक क्रियाशील धातु है, जिसके कारण ये ऑक्सीजन से के साथ अतिशीघ्र यानी बहुत ही जल्दी क्रिया कर लेगी। यदि हम इसे वायु में खुला छोड़ दे तो यहाँ वातावरण की वायु यानी कि ऑक्सीजन से क्रिया कर लेगी और आग पकड़ लेगी। इसलिए इसे इस दुर्घटना से बचने के लिए इसे केरोसिन में डुबोकर रखा जाता है। तो देखिए, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में लिखा भी मैंने और इस तरह से ही आपको लिखना भी है। देखिए, पढ़ेंगे जिसमें याद हो जाएगा। सोडियम एक अत्यधिक क्रियाशील धातु है, जिसके कारण यहाँ ऑक्सीजन के साथ अतिशीघ्र क्रिया कर लेती है। यदि हम इसे हवा में खुला छोड़ दिया जाए, यदि हम इसे हवा में खुला छोड़ दे तो यहाँ आग पकड़ लेती है, इसलिए केरोसिन में इसे डुबोकर रखा जाता है। आप समझ गए होंगे कि सोडियम को केरोसिन के तेल में क्यों डुबोकर रखा जाता है, क्योंकि साहब ये बहुत ही खतरनाक धातु है, अत्यधिक क्रियाशील धातु है, इसके कारण ये ऑक्सीजन के साथ बहुत ही जल्दी क्रिया कर लेती है। यदि हवा में खुला छोड़ दिया तो आग पकड़ लेगी, इसलिए भैया सोडियम को केरोसिन के तेल में डुबोकर रखा जाता है। तो यहाँ से नोट्स भी तैयार कर सकते हैं। फिर भी कोई डाउट रह गया, कोई शंका रह गई इस, इससे रिलेटिव, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, तो आपकी समस्या का समाधान करने का प्रयास जरूर किया जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और महत्वपूर्ण प्रश्न के साथ।